कक्षा छे वह चिडिया जो यह कविता लिखी है केदारनाथ अग्रवाल जी ने जिनका जन्म हुआ था 1 अप्रेल 1911 और निदन 22 जून 2000 जो उत्तर प्रदेश के थे उसका ग्राम कामा सिन और जीला था बांधा तो छात्रो यह है हमारा काविय इस काविय के द्वारा कवी केदारनाथ जी ने हम मनुष्य को एक छोटी सी चीडिया के द्वारा बहुत बड़ा संदेशा देने की कोशिश की है कि मनुष्य में कैसे और क्या-क्या गुण होने चाहिए फिर एक सवाल हमें ये भी होता है कि इसमें उचारन हुआ है नीले पंखो वाली चीडिया तो चीडिया तो कभी नीले पंखो वाली होती नहीं है तो फिर यहाँ पर नीले पंखो वाली चीडिया क्यों बोला गया है तो एक हम बोल सकते है कि ये कभी का अनुमान या कल्पना भी हो सकती है और दूसरा पक्षि विग्णानी सालिम अली जिसका यी पुस्तक का नाम है भारतिय पक्षी उसमें एशिया के उत्तरी भाग और अन्य ठंडे देशों से भारत आने वाले पक्षियों का वर्णन है उनकी पुस्तक को देखकर हम यह अनुमान लगा सकते है कि इस कभीता में वर्णित नीली चीडिया शायद इन में से भी कोई हो सकती है तो चले चात्रो हम देखे यह काविया वह चीडिया जो वह चीडिया जो चोंच मार कर दूद भरे जुन्डी के दाने रुची से रस से खा लेती है वह छोटी संतोशी चीडिया नीले पंखो वाली मैं हूँ मुझे अन्न से बहुत प्यार है तो कवी ने हमें इस पंक्ति के द्वारा चीडिया के माध्यम द्वारा पताने की कोशिश की है कि एक छोटी सी चीडिया दूद भरे जुन्डी के दाने जुन्डी के दाने मतलब कोई भी अनाज होता है उसका दाना जब कच्चा होता है तो उसके अंदर दूद जैसा द्रव्य होता है तो वो गेहू हो या जवार हो तो उसको जो चीडिया है वो बड़े ही चाओं से खाती है, बड़े ही रूची से खाती है, बड़े ही प्यार से खाती है उसको जितना भी मिलता है, उसमें वो संतोष्ट हो जाती है तो कवी इस तरह हमें बोलते हैं कि हमें इंसान को भी जितना भी मिलता है उसमें संतोष मानना चाहिए और नीले पंखो वाली मैं हूँ मुझे अन्न से बहुत प्यार है वो अन्न से बहुत प्यार करती है चितना भी मिलता है जैसा भी मिलता है वो खा लेती है और वो अन्न का मान करती है इसलिए वो कहती है कि मुझे अन्न से बहुत प्यार है वह चिडिया जो कंठ खोल कर बूठे वन बाबा की खातिर रस उंडेल कर गालेती है वह चोटी मूपोली चिडिया नीले पंखो वाली मैं हूँ मुझे विजन से बहुत प्यार है इस पंख्ती के द्वारा कभी ने हमें समझाने की कोशिश की है कि वह चोटी सी चिडिया जो अपना कंठ खोल कर बूठे वन बाबा की खातिर बूठे वन मतलब कि जो बहुत घना जंगल है जो बहुत वर्षो बहुत सालों बुराना वन खड़ा है जहां पर ना किसी की चहल पहल है ना किसी का आना जाना है चो उदासा खड़ा हुआ है वहाँ पर ये छोटी सी चीरिया जाकर अपने गीतों से अपने मदूर आवाज से पूरे वातावरन को रमनिय कर देती है और बुडे वन बाबा को मतलब कि वो जंगल को वो इतना खुश कर देती है कि ये जंगल भी छोटी सी चीरिया से खुश हो जाता है और खुशी से जूम उड़ता है तो वह मुह बोली चीरिया नीले पंखो वाली मैं हूँ मुझे विजन से बहुत प्यार है जहाँ पर शांती है विजन मतलब शांती वी मतलब कोई नहीं और जन मतलब व्यक्ति जहाँ पर कोई व्यक्ति आता जाता नहीं हो ऐसा विजन जहाँ पर एकदम सुनकार हो जहाँ पर सन्नाटा हो एकांथ हो एकांथ से चिडिया को बहुत प्यार है तो वो बुड़ेवन बाबा की खातिर मदूर गीत भी सुनाती है और इससे हमें दो चीज सीखने को मिलती है एक तो मदूर बोलना और किसी के लिए हमें कुछ करने की भावना होना वह चिडिया जो चौच मार कर चड़ी नदी का दिल टटोल कर जलका मोती ले जाती है वह छोटी गरवीली चिडिया नीले पंखो वाली मैं हूँ मुझे नदी से बहुत प्यार है इस पंख्ती में कवी हमें कहना चाते है कि जब चिडिया नदी के पास पानी पीने के लिए जाती है तब वो ऐसे ही पानी नहीं पी लेती है वो सबसे पहले नदी से उसकी इच्छा पूचती है और जब नदी उसको आग्या देती है तब ही वो जलका मोती ग्रहन करती है जलका मोती का मतलब है कि जब पानी में बहुत सारी उफन आती है एकदम प्रवा जोर से बैता है तब उसके अंदर उसकी बूंदे है वो दूर से हमें मोतियों के जैसी लगती है तो वो जलरूपी मोती है वह ये चिडिया पीती है क्योंकि ये चिडिया बहुत ही गर्वीली चिडिया है इसको बहुत गर्व है ये बहुत ही स्वाभीमानी चिडिया है ये नीले पंखो वाली चिडिया है वो बहुत ही नीडर है और इसको नदी से भी बहुत ही प्यार है तो देखा दोस्तों हमने कितनी चीजे हमें ये छोटी सी नीले पंखो वाली चिरिया के पास से सिखने को मिली एक तो हमें संतोशी होना चाहिए, दूसरा मधूर वानी बोननी चाहिए और दूसरों के लिए हमें कुछ करना चाहिए और फिर है हमें नीडर बनना चाहिए और हमें खुद पर स्वाविमान और गर्व होना चाहिए